हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। जी दोस्तों, आप बस जुड़े रहिए हमारा चैनल देखने के लिए। आप सब स्वस्थ और मस्त होंगे, नेचर को एंजॉय कर रहे होंगे जी। और बस आपका मन शायद मोर बनकर नाचने के लिए तैयार होगा, क्योंकि बारिश जो आने वाली है। ये हालत होती है फ्रेंड्स plant lover की। चलिए फिलहाल मैं अपने plant lover होने के साथ साथ कुछ gardening की भी बात कर लेती हूँ। जी दोस्तों, हम बात कर रहे हैं आज जी बरसात, और बरसात में पकोड़े ना खाएं ऐसा होता ही नहीं। जी दोस्तों, जैसे ही बरसात की सौंधी सौंधी सी खुशबू आती है मिट्टी की, बरसात की रिमझिम चालू होती है कि पकौड़ों का दौर शुरू हो जाता है। कई बार वैसे आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखते होंगे, लेकिन कई बार हम इतने मजबूर हो जाते हैं। जी दोस्तों, जहाँ पकोड़े हैं वहाँ अजवाइन है। चलिए तो आज हम ajwain ke paudhe के लगाने की बात कर लेते हैं। कैसे लगाया जाता है ajwain ka paudha जी, और इनके पत्ते डालने से जो आपके पकोड़े महक जाएंगे वो बस तारीफ़ काबिल होंगे। खाएंगे आप, तारीफ पड़ोसी करेंगे, इतने स्वादिष्ट होते हैं। जी दोस्तों, पालक के पकोड़े आपने ज़रूर खाए होंगे, लेकिन बरसात के मौसम में अरबी के पकोड़े, ajwain kepakode, मीठे नीम के पकोड़े खास मायने रखते हैं। चलिए फिलहाल मैं टाइम ना वेस्ट करते हुए दोस्तों बात करती हूँ इस अजवाइन की। जी ये अजवाइन नहीं है, इससे अजवाइन नहीं उगने वाली, लेकिन खुशबू में अपने आप में अजवाइन से कम नहीं है, शायद अजवाइन से भी ज़्यादा महकती होगी ये। जी हाँ, ये एक medicinalplant भी है फ्रेंड्स। medicinalplant यूँ है कि जिस प्रकार से हमारे अजवाइन जो है हमारे कफ पित्त को सही करती है, कफ नाशक होती है, किसी भी प्रकार की सर्दी लग जाती है तो हम अजवाइन का काढ़ा बना करके पीते हैं, और गैस्ट्रिक प्रॉब्लम को भी जो है उसका भी सॉल्यूशन होता है अजवाइन। ठीक उसी तरह से जो मतलब ये मान लो कि अजवाइन के गुण हैं वो इसके गुण हैं जी, खुशबू में भी और गुण में भी। बच्चों के पेट में दर्द हो गया हो तो बस आप इसके दो पत्तों का रस बना करके पिला दीजिए, और अगर बच्चा थोड़ा सा बड़ा है तो बस दो पत्ते चबाने के लिए दे दीजिए। अरे और ज़्यादा नहीं तो आप कभी-कभी चटनी ही बनाकर खा लीजिए, और फिर देखिए आपका स्वास्थ्य बिल्कुल, यदि कफ बनता है, कोई अस्थमे की प्रॉब्लम है तो बिल्कुल ठीक हो जाओगे, क्योंकि पौधा है ही कफनाशक, पित्तनाशक। जी दोस्तों, तो आप इसे अपने गमले में ज़रूर लगाइए, और बरसात में लगाना इसका बहुत ही आसान है, बहुत ही medicinalplant है। बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते हैं तब भी आप, आप इसको काम में ले सकते हैं। तो बहुत गुणवान पौधा है, और साथ ही लगाने में भी इतना इजी है। देखिए आप, इसकी पत्तियां थोड़ी सी स्पंजी होती है, मैं पास में ले जा करके दिखाती हूँ फ्रेंड्स।
पत्तियां थोड़ी सी स्पंजी होती हैं और इसलिए इसको ज़्यादा पानी पिलाने की भी ज़रूरत नहीं होती। इस बरसात के मौसम में अगर आपने नहीं लगाया है तो बस कहीं से भी एक टहनी लेकर के आइए और इजी टू ग्रो है, इजी टू केयर है। चलिए अब मैं बताती हूँ कि इसे कैसे लगाना है, क्योंकि मैं भी कुछ एक और नए पौधे तैयार कर रही हूँ। जी फ्रेंड्स, मिट्टी भी कोई ख़ास आपको तैयार नहीं करनी, बस मैंने तो पुराने गमले को ही तैयार कर लिया है, उसी की मिट्टी को उलट पुलट कर दिया क्योंकि काफ़ी कंपोस्ट है इसमें। हाँ, जो पहले कंपोस्ट नहीं हो पाए उन चीज़ों को मैंने निकाल लिया है। कुछ जैसे कि छोटे मोटे से स्टोन्स हैं या कोई छोटा मोटा कोई प्लास्टिक का टुकड़ा, लेकिन यहाँ कोई ख़ास नहीं मिला मुझे और मिट्टी पूरी तरह से तैयार है। जी, धूप में पड़ा था गमला, इसलिए मुझे इसे सोलराइजेशन नहीं करना पड़ा, नहीं तो इसे धूप भी देनी पड़ती। अब मैं बताती हूँ कि इसकी कटिंग को कैसे लगाना है। कंपोस्ट अच्छा मिला हुआ है मेरी मिट्टी में, तो इसलिए ग्रो हो जाएगी। और बहुत ही शार्प नाइफ लें, बस आप ये ध्यान रखिए कि कटर जो लें वो बहुत शार्प होना चाहिए, एकदम खट देसी कट जाए ऐसे नहीं तो ये जो इसकी वाइन्स होती हैं, ये मान लो कि जाइलम और फ्लोएम होती हैं, वो अगर ख़राब हो गई तो फिर थोड़ा सा फंगस लगने का डर रहेगा। नीचे की लीव्स को हटा लिया है और मैंने अपने हमेशा हमेशा के सबसे ज़्यादा प्रिय एलोवेरा पेस्टिसाइड के रूप में जो काम करता है और एंटी फंगल होता है, उसके रूप में मैंने ये जो है मतलब एलोवेरा को इसमें लगा लिया। देखिए इस तरह से एलोवेरा को बस ये नीचे की तरफ लगा करके और हाथ से या पेंसिल से या किसी भी लकड़ी से आप इसमें गड्ढा खोदिए पहले। कई बार क्या होता है, हमारी इसलिए कटिंग सक्सेस नहीं होती, हम इसी को डायरेक्ट ही लगाते हैं, तो हमारी ये जो वो होती हैं, मतलब इसकी जो नलियाँ होती हैं पौधे की कलम के अंदर जो छोटी छोटी सी, तो वो डैमेज हो जाती हैं और जिसकी वजह से वो अपना फूड लेना बंद कर देता है, फंगस लग जाता है। तो पहले आप उंगली से गड्ढा कीजिए, फिर लगाइए और फिर उसको अच्छी तरह से दबा दीजिए। जी हाँ, इसके अंदर एयर पॉकेट्स नहीं रहे, उनको अच्छी तरह से दबा दीजिए तो हमारी पूरी पूरी कटिंग सक्सेस रहेगी और बहुत ही आसान सा है ये पौधा लगाना। जी दोस्तों, तो अगली बार ज़रूर आप जब पकोड़े बनाएंगे तो ajwain ke patte डाल करके बनाएंगे। आपको बनाई हुई वीडियो कैसी लगी? अगर आप इसका इस्तेमाल करते तो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताएं कि आप इसका किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। मैं वेट करूंगी आपकी कमेंट का। जी दोस्तों, हम्म, चलिए फिर मिलते नई वीडियो में कुछ नया करते हुए। फ़िलहाल दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।